हे परमपिता परमात्मा, आज हम भक्ति से नम्र बनकर आपके चरणों में आए हैं। आपको हृदय में धारण कर हम अपने मन और आत्मा को पवित्र बनाते हैं। आपकी शरण में रहकर हम अपने दुर्गुणों को धोना चाहते हैं। हे दीनबंधु, कृपा सिंधु परमात्मा, आपके ऊपर श्रद्धा और विश्वास रखकर आपकी कृपा से हम इस भवसागर को पार कर सकें। सभी हाथ जोड़कर तीन बार गायत्री मंत्र का उच्चारण करेंगे। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। अथ अग्निहोत्र मंत्र। जल से आचमन करने के तीन मंत्र। इन मंत्रों के द्वारा दाएं हाथ की हथेली में जल लेकर आचमन करेंगे। ओम अमृतो पस्तर्णमसि स्वाहा। ओम अमृता पिधानमसि स्वाहा। ओम सत्यम यशः श्रीमयि श्री श्रयताम स्वाहा। जल से अंग स्पर्श करने के मंत्र। इसका प्रयोजन है शरीर के सभी महत्वपूर्ण अंगों में पवित्रता का समावेश तथा अंतः की चेतना को जगाना, ताकि यज्ञ जैसा श्रेष्ठ कृत्य किया जा सके। दाहिने हाथ की हथेली को धो लें। अब बाएं हाथ की हथेली में जल लेकर दाहिने हाथ की दो मध्य उंगलियों को उनमें भिगोकर बताए गए स्थान को मंत्र उच्चारण के साथ स्पर्श करें। इस मंत्र से मुख का स्पर्श करें। ओम वांग में आस्य अस्तु। इस मंत्र से नासिका के दोनों भाग। ओम नसोर में प्राणो अस्तु। अब इस मंत्र के द्वारा दोनों आंखें। ओम अक्षोण में चक्षुरस्तु। इस मंत्र के द्वारा दोनों कान। ओम कर्णयोर में श्रोत्रमस्तु। इससे दोनों भुजाएं। ओम बाहोर में बलमस्तु। इस मंत्र के द्वारा दोनों जंघाएं।
ओम उर्वोर में ओजो अस्तु। इस मंत्र से सारे शरीर पर जल का मार्जन करें। ओम अरिष्टानि मे अंगानि तनुस्तन्वा में सहसंतु। ईश्वर की स्तुति, प्रार्थना, उपासना के मंत्र। ओम विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। ॐ हिरण्यगर्भा समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। सदाधार पृथिवी द्यामुते मा कस्मै देवाय हविषा विधेमा। ॐ य आत्मदा बलदा यस्य विश्व उपासते प्रशिषं यस्य देवः यस्य छाया अमृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेमा। ॐ य प्राणतो निमिषतो महित्वैक इन्द्राजा जगतो बभूव य ईशे अस्य द्विपदश्चतुष्पदा कस्मै देवाय हविषा विधेमः। ॐ येन द्योरुग्रा पृथिवी च दृढा येन स्वाहा स्तभितं येन नाकः यो अन्तरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ प्रजापते न त्वदेतान्यन्यो विश्वा जातानि परिता बभूव यत्कामास्ते जुहुमस्तनो अस्तु वयं स्याम पतयो रयीणाम्। ॐ स नो बन्धुर्जनिता सविधाता धामानि वेद भुवनानि विश्वा यत्र देवा अमृतमानशाना स्तृतीये ध्यामन धैर्यन्त। ॐ अग्ने नय सुपथा राय अस्मान् विश्वानि दे वयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मजो जुहुराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेमः। दीपक जलाने का मंत्र। इस मंत्र के द्वारा दीपक को प्रज्वलित करेंगे। ओम भूर्भुवः स्वः।
अग्न्याधान इस मंत्र के द्वारा हवन कुंड में अग्नि स्थापित करेंगे। चार छह छोटी छोटी समिधाएं हवन कुंड के बीच में रखिए। ओम भूर्भुवः स्वद्योरिव भूम्ना पृथिवीव वरिम्णा तस्यास्ते पृथिवी देवयजनि पृष्ठे अग्नि मन्नादमन्नाध्यायादधे। अग्नि प्रदीप्त करने का मंत्र। जलता हुआ कपूर समिधाओं के बीच में रखिए। यदि कपूर ना हो तो उसके स्थान पर रुई को घी में डुबोकर जलाइए और इस मंत्र के द्वारा अग्नि को स्थापित कीजिए। ओम उद्बुद्धे स्वाग्ने प्रतिजागृहि त्वमिष्टा पूर्ते संसृजेथामयञ्च अस्मिन् सदस्थे अत्युत्तरस्मिन् विश्वे देवा यजमानश्च सीदत। घृत की तीन समिधाएं रखने के मंत्र। तीन छोटी समिधाएं घी में डुबोकर इन मंत्रों के द्वारा स्वाहा के उच्चारण के साथ हवन कुंड में रखिए। इस मंत्र से प्रथम समिधा रखें। ओम अयंत इद्म आत्मा जात वेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेधवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमम्। इन दो मंत्रों से दूसरी समिधा रखें। ओम समेधाग्निं दुवस्यत घृते बोर्धयातिथम् अस्मिन् हव्या जुहोतना स्वाहा। इदमग्ने इदं नमम्। ॐ सुसमिधाय शोषिते घृतं तीव्रं जुहोतना अग्ने जातवेदसे स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमम्। इस मंत्र से तीसरी समिधा रखें। ॐ तन्त्वास्मिदभरिङ्ग्रो घृतेन वर्धयामसि बृहच्छोचाय विष्ठये स्वाहा। इदमग्ने इंगरसे इदं नमम्। इन मंत्र से घृत की पांच बार आहुति देवें। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेधवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमम्। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेद्धवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमः। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेद्धवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमः। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेद्धवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमः। ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेने धस्य वर्धस्व चेद्धवर्धया चास्मान् प्रजया पशु विब्रह्मा वर्चसे नान्याधेन समेधाय स्वाहा। इदमग्ने जातवेदसे इदं नमः। जल प्रसेचन के मंत्र। इन मंत्रों के द्वारा वेदी की चारों दिशाओं में जल छिड़कावें। इस मंत्र से पूर्व में ओम अदिते अनुमन्यस्व, इससे पश्चिम में ओम अनुमते अनुमन्यस्व, इससे उत्तर में ओम सरस्वते अनुमन्यस्व। इस मंत्र से वेदी के चारों ओर जल छिड़कावें। ओम देव सविता प्रसुव यज्ञं प्रसुव यज्ञपतिं भगाय दिव्यो गंधर्वा केतपुकेतं नः पुनातु वाचस्पतिर्वाचं नः स्वदतु। घी की चार आहुतियाँ। इन मंत्रों के द्वारा हवन कुंड में घी की आहुतियाँ डालेंगे। इस मंत्र से वेदी के उत्तर भाग में जलती हुई समिधा पर आहुति देवें। ओम अग्नये स्वाहा इदम अग्नये इदम नमः। इस मंत्र से वेदी के दक्षिण भाग में जलती हुई समिधा पर आहुति देवें। ओम सोमाय स्वाहा इदम सोमाय इदम नमः। इन दो मंत्रों से यज्ञ कुंड के मध्य में दो आहुति देवें। ओम प्रजापतये स्वाहा इदम प्रजापतये इदम नमः। ओम इंद्राय स्वाहा इदम इंद्राय इदम नमः।
घी की आहुति के अन्य मंत्र। ओम भूरग्नये स्वाहा इदमग्नये इदं नमः। ओम भूर्वायवे स्वाहा इदं वायवे इदं नमः। ओम स्वरादित्याय स्वाहा इदम आदित्याय इदं नमः। ओम भूर्भुवा स्वरग्नि वायवादित्येभ्यः स्वाहा इदमग्नि वायवादित्येभ्यः इदं नमः। स्विष्टकृत आहुति। इस मंत्र के अंत में स्वाहा शब्द के साथ प्रसाद, चीनी या मिष्ठान और घी के साथ आहुति देंगे। ओम यदस्य कर्मणो अत्यरिरिचं यथा न्यूनमिहाकरम् अग्निष्टत् स्विष्टकृत विधात सर्वं स्विष्टं सुहुतं करोतु मे। अग्नये स्विष्टकृते सुहुतहुते सर्वप्रायश्चिताहुतीनां कामानां समर्थयित्रे सर्वानाः कामान्त समर्थये स्वाहा। इदमग्ने स्विष्टकृते इदं नमः। दैनिक अग्निहोत्र की प्रधान आहुतियाँ। इन मंत्रों से घी के साथ साथ बाकी लोग भी सामग्री की आहुतियाँ देंगे। ओम ज्योतिर्ज्योतिः सूर्यः स्वाहा। ओम सूर्यो वर्चो ज्योतिर्वर्चः स्वाहा। ओम ज्योतिः सूर्यः सूर्यो ज्योतिः स्वाहा। ओम सजूर्देवेन सवित्रा सजुरुषसेन्द्रव्यता जुषाणः सूर्यो वेतु स्वाहा। ॐ भूरग्नाय प्राणाय स्वाहा। इदमग्नाय प्राणाय इदं नमः। ॐ भूर्वायवे अपानाय स्वाहा। इदं वायवे अपानाय इदं नमः। ॐ स्वरादित्याय व्यानाय स्वाहा। इदमादित्याय व्यानाय इदं नमः। ॐ भूर्भुवा स्वरग्निवायवादित्येभ्यः प्राणापान व्यानेभ्यः स्वाहा। इदमग्नि वायवादित्येभ्यः प्राणापान व्यानेभ्यः इदं नमः। ॐ आपो ज्योतिरसो अमृतं ब्रह्म भूर्भुवः स्वरो स्वाहा। ॐ यां मेधां देवगणा पितरश्चोपासते तया मा मध्यमेधयाग्ने मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा। ॐ अग्ने नय सुपथाराय अस्मान् विश्वानि देवयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मजो जुहुराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम स्वाहा।
ओम अग्नि ज्योतिर्ज्योतिरग्नि स्वाहा। ओम अग्नि वर्चो ज्योतिर्वर्चा स्वाहा। इस मंत्र को मन में उच्चारण करके आहुति देवें। ओम अग्नि ज्योतिर्ज्योतिरग्नि स्वाहा। ओम सजूर्देवेन सवित्रा सजुरात्रेन्द्रवत्या जुषाणो अग्निर्वेतु स्वाहा। ओम भूरग्नये प्राणाय स्वाहा। इदमग्नये प्राणाय इदं नमः। ओम भूर्वायवे अपानाय स्वाहा। इदं वायवे अपानाय इदं नमः। ओम स्वरादित्याय व्यानाय स्वाहा। इदमादित्याय व्यानाय इदं नमः। ओम भूर्भुवा स्वरग्नि वायवादित्येभ्यः प्राणा प्राणव्यानेभ्यः स्वाहा। इदमग्नि वायवादित्येभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः इदं नमः। ॐ आपो ज्योतिरसो अमृतं ब्रह्म भूर्भुवः स्वरो स्वाहा। ॐ यां मेधां देवगणा पितरश्चोपासते तया मा मध्यमेधया अग्ने मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा। ॐ अग्ने नय सुपथाराय अस्मान् विश्वानि देवयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मजो जुहुराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम स्वाहा। अब तीन बार गायत्री मंत्र से आहुति देवें। ॐ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। पूर्ण आहुति। पूर्ण आहुति के लिए सभी अपने अपने स्थान पर खड़े हो जावें और इस मंत्र से तीन बार घी और सामग्री से पूर्ण आहुति करें। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ओम सर्वं वै पूर्णं स्वाहा।
हे सर्वरक्षक परमेश्वर, आपकी कृपा से निश्चय पूर्वक मेरा आज का यह समग्र यज्ञानुष्ठान पूरा हो गया है। मैं यह पूर्ण आहुति प्रदान करता हूँ। हे परमात्मा, यह यज्ञानुष्ठान पूर्ण होने के बाद सफल सिद्ध हो, इसका उद्देश्य पूर्ण हो।
यज्ञ प्रार्थना के लिए सभी अपने अपने हाथ जोड़कर परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे।
पूजनीय प्रभु हमारे, भाव उज्ज्वल कीजिए, छोड़ देवे छल कपट को, मानसिक बल दीजिए। वेद की बोले ऋचाएं सत्य को धारण करे, हर्ष में हो मग्न सारे, शोक सागर से तरे। अश्वमेधादिक रचाए यज्ञ पर उपकार को, धर्म मर्यादा चला कर लाभ दे संसार को। नित्य श्रद्धा भक्ति से यज्ञ आदि हम करते रहे, रोग पीड़ित विश्व के संताप सब हरते रहे। भावना मिट जाए मन से पाप अत्याचार की, कामनाएं पूर्ण होवे यज्ञ से नर नार की। लाभकारी हो हवन हर जीवधारी के लिए, वायु जल सर्वत्र हो शुभ गंध को धारण किए। स्वार्थ भाव मिटे हमारा, प्रेम पथ विस्तार हो। इदन मम का सार्थक प्रत्येक में व्यवहार हो। हाथ जोड़ झुकाए मस्तक, वंदना हम कर रहे। नाथ करुणा रूप करुणा आपकी सब पर रहे।
पूजनीय प्रभु हमारे भाव उज्ज्वल कीजिए, छोड़ देवे छल कपट को मानसिक बल दीजिए। ॐ द्यौ शान्तिरन्तरिक्ष शान्ति पृथिवीः शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्ति विश्वे देवः शान्ति सर्वं शान्तिः शान्तिरेव शान्ति सामा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।